स्वागत है आप लोगों का मेरे इस नए फ्रेश ब्लॉग में। तो मैं आज तो गांव में आया हूं, गांव में घूमने के लिए आ गया हूं रोज़ों के खुशी में। तो हम कटक में अभी है नहीं, फ़िलहाल गांव में है। तो मेरा एक्शन कैमरा भी लेके आ गया था, मुझे लगा शायद कुछ काम में आ जाए, तो आखिरकार काम में आ ही गया है। तो आज हम आए हैं तो यहीं घूमने घूमने के लिए मैं सोचा चलो गांव भी इसी तरह दिखा देंगे आप लोगों को, ब्लॉग कर लेते हैं, उसी बहाने हमारे गांव का एक्सप्लेन हो जाएगा आप लोगों के सामने, वो जो भी हो। ये गाय देख रहे हो इस तरफ, गांव में गाय ज़्यादातर घूमते हैं, तो इसलिए थोड़ा देख के चलाना पड़ता है। बहुत तेज़ भी चलाने को डर लगता है क्योंकि गाय जो घूमते हैं ना, कहीं ठोक ठाक ना दे। तो आप लोग रोज़ों में गाँव वाँव गए हैं कि नहीं, तो सब लोग कमेंट में बताना। तो हम तो घूम रहे हैं ऐसे ही, तो सब लोग वीडियो का एंजॉय लीजिए। और देख सकते हो गांव में कैसे पेड़ मेड़ है, पूरा नेचर, गांव का नेचर अभी बचा है, वरना शहर में तो ख़त्म ही है समझो। वही सोच रहा हूँ काश हमारे आरएस को लेके आ जाते तो इधर थोड़ा थ्रटल दे के मज़ा आ जाता। फिर भी चलो कोई नहीं, इसमें भी खींचेंगे। लेकिन ये गाय, बम्पर्स और ऐसे बच्चे मच्चे कहीं भी ऐसे घुस जाते हैं थोड़ा, इसलिए थोड़ा संभाल के चलना पड़ता है क्योंकि थोड़ा बहुत रिस्क हो जाता है ना, इसलिए। तो गांव में अगर मुर्गी को भी चढ़ा दो ना, गांव वाले रोक देंगे, मुर्गी जाए भाड़ में जाए, लेकिन पैसा दो फिर। तो देख सकते हो टर्निंग मस्त टर्न है, लीन करके जाने के लिए मज़ा बहुत आ रहा है। लेकिन ये छोटा पहिया है तो थोड़ा डर लग रहा है। हमारे में क्या मोटा टायर साइज होता है तो उसमें उतना डर नहीं लगता है, ये टायर साइज थोड़ा कम है तो डर लगता है। तो रास्ता तो पूरा खाली खाली सा लग रहा है, देख सकते हो पूरा लीन के साथ मस्त दिख रहा है। वो लीन देख के मुझे याद आ जा रहा है भाई, काश होती हमारी आरएस, मज़ा आ जाता पूरा। ये सामने जैसा गड्ढा खोदा है ना, अगर कोई अंधेरे में आएगा ना मेरे जैसा, मतलब नया नया आएगा, वो कॉन्फर्म वो गड्ढे में डालेगा ही बाइक को अपना। तो चलो कोई नहीं, हम तो बच गए हैं। तो राइड का एंजॉय करिए सब लोग। और जो लोग नए हो तो सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए भाई, सपोर्ट दिखाओ, आपके सपोर्ट में प्यार में से हम सब कुछ कर सकते हैं, बहुत कुछ करेंगे। ऐसे ही आपके लिए नए नए ब्लॉग लेके आएंगे। अगर जिस जगह हमारे मिस्टेक हो रहा है तो कमेंट में बता दीजिए, हम उसको सुधारेंगे। और इधर एक लीन करने का जगह है, लेकिन यहाँ डर लग रहा है सामने से कोई ना आ जाए, दिख नहीं रहा है कुछ भी।
आज मौसम भी थोड़ा बहुत ख़राब है, बीच में बारिश ना हो जाए वरना पूरा खज्जल हो जाएगा पूरा। और यहाँ यही आगे राइट साइड है जो दिख रहा है वो बेतनोटी कॉलेज है, देख सकते हो ये रहा बेतनोटी कॉलेज है ये। इधर लेफ्ट साइड में है बेतनोटी पुलिस स्टेशन। और ये आगे आगे आके हम देख लिए हैं बेतनोटी रेलवे स्टेशन। तो कहीं भी कोई आ जाए तो इधर से स्टेशन से उतर सकता है, यहीं से जा सकता है, तो कोई मसला नहीं है। ऐसे ही हम ऐसे घूमने आ गए, हम सोचे चलो बोर लग रहा है चलो घूमते हैं कहीं। अभी तो घूम के घर को वापस जाने वाले हैं। हमने सोचा इसी बहाने आपके लिए एक ब्लॉग भी बना लेते हैं। जिस जिसको पसंद आ रहा है तो लाइक कमेंट सर सब करिए और हो सके तो सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट दिखा दीजिए प्लीज़। ये रेलवे क्रॉसिंग है, क्रॉस करके जा रहे हैं फिलहाल। देख सकते हो पूरा आगे का ब्रेक पकड़ ही नहीं रहा है, पूरा आगे का ब्रेक पकड़ ले रहा हूँ फिर भी पकड़ नहीं रहा है ब्रेक, मतलब ख़त्म ही समझो, बस एक ही ब्रेक है, पिछला ब्रेक, उसमें ही काम चलाओ। लेफ्ट साइड मतलब देखो पूरा पेड़ पेड़ है और राइट साइड पूरा खेत है। नज़ारा बहुत भयंकर लग रहा है, मतलब मस्त लग रहा है। जो हवा, जो नेचर का हवा है ना, उसमें जो सुकून है और किसी में सुकून नहीं है। अगर किसी को यकीन ना हो तो गांव के जगह जाओ, फिर उधर का हवा आप दिखाओ, फिर बताना कैसा लग रहा है। और मौसम बहुत बिगड़ गया है, बारिश होने वाला है, मतलब अभी कैमरा में कैप्चर हो पा रहा होगा कि नहीं, मतलब Bijli मार रही है बहुत तगड़ा, डर लग रहा है कहीं Bijli हमारे ऊपर ना गिर जाए, इसलिए जितना जल्दी हो सके घर पहुंचेंगे तो टेंशन जाएगा। फिर बारिश भी मोटा मोटा होने लगा है फिर। अभी तो फ़िलहाल हल्का हल्का बारिश हो रहा है, तेज़ हो गया तो फिर देखना पड़ेगा कहीं पे रुक जाएंगे कुछ समय के लिए, क्योंकि Bijli बहुत तेज़ मार रही है। बारिश आहिस्ता आहिस्ता तेज़ होते जा रहा है, होते जा रहा है, कहीं आगे कुछ कहीं देख के खड़े हो जाते हैं। यही दोस्त जन बोल रहे तो आगे एक मंदिर है, उधर खड़े हो जाएंगे। क्या करें, हालात कुछ ऐसी है। बारिश मतलब खाली बारिश होता तो चल जाता, जो Bijli बहुत तेज़ गिर रही है, Bijli में कहीं हमारे ऊपर Bijli ना गिर जाए उसी बात का डर है। यही लेफ्ट साइड यही मंदिर है, छोटा सा मंदिर, यहीं पे बाइक रख लेते हैं, चले जाते हैं फिर। भाई बारिश बहुत तेज़ है।
देख सकते हो Bijli बहुत भयंकर भाई, डर लग रहा है, मतलब जैसे आवाज़ हो रहा है ना, पूरा फट रही है मेरी, फट के हाथ में आ जा रही है कहीं, मतलब हमारे ऊपर ना गिर जाए। देख सकते हो Bijli जैसे कि। तो अभी फ़िलहाल निकल चुके हैं, तो बारिश ख़त्म हो गई, Bijli भी ख़त्म हो गई है। तो जितना जल्दी हो सके हम घर पहुंचने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जैसे Bijli भाई जो सामने से ऐसे देखेगा ना उसको पता है कैसे फटा होगा उसका, भाई गया होता भाई पूरा। अभी उसके आमने सामने ठोक देते हैं हम। चलो कोई नहीं, अच्छे से बच गए हैं, फिर भी देखा देखी करके थोड़ा जल्दी से पहुंचने की कोशिश करेंगे कि बारिश तो बहुत तेज हो गई है। ये देख सकते हो तो पेड़ मेड़ सब लेट गया है। इस सब को देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कौन सी रेंज में बारिश हुआ है, हवा कैसा चल रहा होगा। यही बारिश के दिन में यही तो तकलीफ होता है, बारिश बहुत गंदा लगता है। देख सकते ये देखो पेड़ मेड़ सब गिर गया है, टूट के बिखर गया है। चलो कोई नहीं।